योगी आदितनाथ को दुबारा यूपी की कमान मिलने की आपचारिकताएं आज पूरी हो जाएंगे और आज लखनों में बीजेपी विधायक की बैठक चल रही है इसमें योगी आदितनाथ विधायक दल के नेता चुने जाएंगे बैठक के परिवेक्षक के तौर पर ग्र योगी आदितना शुकरवार को लगातार दूसरी बार यूपी के सीएम पत की शपत लेंगे शपत ग्रहन समरों लखनों के एकाना स्टेडियम में होगा इस समरों को भव्य बनानी की जोरदार तैयारिया चल रही है शपत ग्रहन में पिये मोदी समित बीजेपी के कई गच मौझूद रहेंगे ग्राउंड जीरो से पूरी तैयारियों का जाइजा लिया हमारे सहयोगी आदर्श सिंग ने योगी सरकार 2.0 का शपत ग्रहण 25 मार्च हैनी कल होने जा रहा है और उससे पहले अंतरराश्ट्रिये क्रिकेट स्टेडियम इकाना में इसकी तैयारियां चल रही है इस वक्त हम स्टेडियम के अंदर मौझूद हैं और एक्स्लूजिव तस्वीरे हम आपको दिखा रहे है कि कैसे पूरे स्टेडियम को सजाया गया है इस स्टेडियम की शमता की बात करें तो तक्रीबन 60-70,000 लोग जो हैं वो इस स्टेडियम में बैट सकते हैं यहां पर मैच कानद उठा सकते हैं और ऐसे में इतने ही लोगों को यहां पर बुलाकर शपत ग्रहंड समारों में शा प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी, ग्रियमंतरी अमिश्याह, रक्षा मंतरी राजनात सिंग और ऐसे तमाम लोग जिनकी प्रोफाइल बड़ी है जो अपने अपने शेतरों में दिगज हैं उनको बुलाया गया है इसके साथ ही साथ जो लोग प्रधान मंतरी की योजना से य उसके साथ साथ कमल जो भारती जनता पार्टी का प्रतीक चिन्न है उसको भी बनाया जा रहा है उकेरा जा रहा है मैदान में ये पूरा ओ सरकल बनाया गया है और इस सरकल में आने की किसी को भी इजाज़त नहीं होगी